Hello students, welcome on my channel New Era Maths Classes. आज का लेक्चर हम कैलकुलस का लेंगे। वैसे तो लेक्चर लेना था आज अलजेब्रा का और एक्सरसाइज 7.5 कंप्लीट करवानी थी, बट टाइम की थोड़ी सी शॉर्टेज चल रही है, थोड़ा शेड्यूल जो बिजी चल रहा है और मैं पूरा फोकस नहीं कर पा रही हूँ लेक्चर्स लेने पे। तो आज हम कैलकुलस की करेंगे, ये थोड़ी शॉर्ट एक्सरसाइज है और जल्दी कवर हो जाएगी, ठीक है। सेकेंडली, जो बच्चे चैनल से नए नए जुड़ रहे हैं, न्यू सब्सक्राइबर जो है, वो जिस जो भी लेटेस्ट वीडियो होती है आप उसका डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लेना। जिस भी एक्सरसाइज की मैं पीडीएफ डाल रही हूँ उसका जो लिंक है वो एक्सपायर हो जाता है विद इन सेवन डे। देखिए एक्सरसाइज 2.3 कैलकुलस की, find the nth derivative of cot inverse x by a. इसका मैं आपको शायद इस एक्सरसाइज में छः क्वेश्चन गिवन है और मेथड आप क्लियर कर लीजिए कैसे करना है। ऑल क्वेश्चंस यहाँ पे शायद कवर नहीं करवा पाऊंगी तो मैं पीडीएफ इसकी भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ से चेक कर लेना। जो फंक्शन दे रखा है हम ले लेते हैं y equal to cot inverse x by a. अब यहाँ से डेरिवेटिव कीजिए, differentiate with respect to x, then dy by d x, और इसको हम क्या लिखते हैं y one. Okay, cot inverse x by a, cot inverse का डेरिवेटिव होता है minus one upon one plus x square upon a square into derivative of angle one by a. Okay, solve करते हैं, देन वाई वन की वैल्यू आ जाती है हमारे पास। इसका एलसीएम लीजिए एंड सॉल्व आउट करेंगे a square upon a square plus x square into one by a, a से cancel, then minus a upon a square plus x square, ठीक है। अब नेक्स्ट आपको क्या करना है, यहाँ पे x को y में चेंज करना है। कैसे चेंज करेंगे, जो y equal to cot inverse x by a दे रखा है, यहाँ से हम x की वैल्यू निकाल लेते हैं। कॉट को आप लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाइए, cot y equal to x by a, x की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, x equal to a cot of y। Put करते हैं यहाँ पे y one equal to minus a upon a square plus x के प्लेस पे आप पुट करेंगे ए कॉट वाई, इसको आप इक्वेशन फर्स्ट ले लीजिए। देन एक्स के प्लेस पे हम रख रहे हैं a square cot square y, ठीक है। यहाँ से लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, सॉल्व करते हैं, a square common one plus cot square y, a से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। And one plus cot square क्या होता है, Minus this is one upon a, this is cosecant square y, ठीक है। इसको आप लिख सकते हैं minus one by a into sine square y. तो वाई वन की वैल्यू आ जाती है minus one by a sine square y. अब इसका आपको सेकेंड डेरिवेटिव निकालना है। Differentiate again, again with respect to x, then y one का डेरिवेटिव वाई टू, ठीक है। फिर हम साइन स्क्वायर वाई का डेरिवेटिव करते हैं, minus one by a is a constant and two power आगे आ जाएगी, sine y into sine y, sine का हो जाएगा कॉस वाई इंटू वाई का डेरिवेटिव हो जाएगा d y by d x. यहाँ पे मिस्टेक करते हैं बच्चे, क्योंकि देखिए हम डेरिवेटिव कर रहे हैं with respect to x, but यहाँ पे फंक्शन हमने वाई में चेंज कर लिया है। तो पहले आप डेरिवेटिव करेंगे साइन स्क्वायर वाई का और फिर वाई का डेरिवेटिव करेंगे with respect to x, then d y by d x. Y two is minus one by a, two sine into cos y, sine y into cos y, sine two y into d y by d x की वैल्यू पुट कीजिए। D y by d x यानी कि वाई वन, वाई वन की वैल्यू है minus one by a into sine square y. Then यहाँ पे हम पुट करते हैं minus one by a into sine square y. Then y two की वैल्यू आ जाएगी minus one minus and minus two power a into a is a square into sine two y into sine square y, ठीक है। ऐसे ही आपको वाई थ्री फाइंड आउट करना है। Again differentiate with respect to x, minus one square upon a square. यहाँ पे अब आप जैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे u into v method apply करना पड़ेगा। Sine two y as it, पहले आप साइन टू वाई का ले लीजिए, सिमेट्री बन जाएगी यहाँ से। साइन टू वाई का डेरिवेटिव करते हैं two into cos two y into sine square y as it is. Y का डेरिवेटिव लास्ट में कॉमन निकाल के d y by d x last में लिख देंगे हम, plus sine two y as it is और साइन स्क्वायर वाई का करते हैं two into sine y into cos y and y का डेरिवेटिव आ जाएगा d y by d x, ठीक है। अब इसको सॉल्व कीजिए, कॉमन क्या आ रहा है, टू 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 कॉमन आ रहा है, साइन वाई साइन वाई यहाँ से कॉमन आ रहा है, तो minus one square upon a square, two into sine y common आ जाएगा और यहाँ से रह जाएगा cos of two y, sine एक पावर हमने कॉमन निकाल लिए, sine y plus sine two y into cos y, और d y by d x की वैल्यू रखते हैं, Minus one by a sine square y, ठीक है। ये d y by d x की वैल्यू हमने पुट कर दी है। माइनस स्क्वायर यहाँ पे था, यानी आपको ये सॉल्व नहीं करना, माइनस वन स्क्वायर वन होता है, बट आपको यहाँ पे एज इट इज़ रखना है बिकॉज ये nth derivative में हमें सिमेट्री बनानी होती है। एक माइनस यहाँ से आ रहा है और दो पावर यहाँ पे है, माइनस वन की पावर तीन हो जाएगा and a square into a is a cube, two into sine y, sine y ये और sine square sine cube y हो जाएगा and cos sine A into cos B cos A into sine B, ये आ जाएगा sine of A plus B यानी कि थ्री वाई। समझ गए? साइन ए आप साइन वाई को इधर लिख सकते हैं, sine A into cos B and cos A into sine B, formula बन जाएगा आपके पास साइन ए प्लस बी का। तो ये आ जाएगा थर्ड डेरिवेटिव। अब आप यहाँ से सिमेट्री बना सकते हैं। टू को हम क्या लिख सकते हैं, टू को लिख सकते हैं two into one means two factorial. जैसे आप वाई एन निकालते हैं, y n is equal to third derivative किया तो माइनस वन की पावर क्यूब आ रहा है, अगर आप nth derivative करते हैं माइनस वन की पावर एन आ जाएगा and a raise to power n, क्योंकि क्यूब पे थर्ड डेरिवेटिव पे क्यूब आ रहा है। एंड यहाँ पे देखिए थर्ड डेरिवेटिव क्या टू फैक्टोरियल आ रहा है, ओके, यानी एक कम तो एन से आ जाएगा n minus one factorial. Sine cube this is sine n y into sine n power में है ये, इंटू नेक्स्ट में sine of n into y, ये एंगल में है, ये ध्यान रखना है। यहाँ पे पावर है एन और यहाँ पे एंगल है, ठीक है। तो इस तरह से आपको इसका nth derivative निकालना है। Next question and second question भी एज इट इज़ करना है आपको, वो मैं यहाँ पे बोर्ड पे नहीं करवा रही हूँ, उसका आपको पीडीएफ लिंक डाल दूंगी कंप्लीट एक्सरसाइज का, आप वहाँ से चेक कर लेना। थर्ड देखिए, find the nth derivative of tan inverse two x upon one minus x square. इस टाइप के क्वेश्चंस को आपको कैसे करना है, y equal to tan inverse two x upon one minus x square. यहाँ पे हम इसको शॉर्ट फॉर्म में ला सकते हैं। कैसे, x को हम tan थीटा पुट करते हैं, put x equal to tan theta, then d x, sorry d x नहीं चाहिए हमें, यहाँ पे पुट करते हैं, देन y की वैल्यू आ जाएगी tan inverse two tan theta upon one minus tan square theta, और ये फॉर्मूला होता है टेन टू थीटा का, tan two theta, then cancel out, y is two theta and theta की वैल्यू निकाल लीजिए, थीटा is tan inverse x, ठीक है, two into tan inverse x आ जाएगा, ओके। अब यहाँ से y आ गया हमारा two into tan inverse x, then हम डिफ्रेंशिएट करते हैं, वाई वन निकालते हैं, two into one upon one plus x square, okay.
इसको आपको क्या करना है, फैक्टराइजेशन करना है इसके, मतलब कैसे करेंगे, two upon one plus x square को लिखेंगे हम x plus iota into x minus iota, ठीक है। जैसे आप इनकी मल्टीप्लाई करेंगे, आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे, a plus b a minus b, a square minus b square, iota square minus one होता है तो प्लस वन आ जाएगा। अब यहाँ से इसको पार्शियल फ्रैक्शन से आप सेपरेट करेंगे, मीन्स टू इंटू इसको हम लिखेंगे one a upon x plus iota plus b upon x minus iota. Okay, सिर्फ ये कंसेप्ट हम सॉल्व करवा रही हूँ यहाँ पे। One upon x plus iota x minus iota, इसको आप लिखोगे a upon x plus iota by partial fraction, ये हम कर भी चुके हैं। देन हम एलसीएम लेते हैं x plus iota into x minus iota, और इधर चल रहा है one upon x plus iota into x minus iota, a into x minus iota plus b into x plus iota. Okay, cancel, then one equal to a into x minus iota plus b into x plus iota. अब हमें ए और बी की वैल्यू चाहिए। पहले हम एक्स को आयोटा पुट करते हैं, देन ये फैक्टर जीरो हो जाएगा, क्या आ जाएगा one equal to b into हमने आयोटा पुट किया है into two iota, iota plus iota. Okay, b की वैल्यू आ जाती है वन बाय टू आयोटा। अगर मैं x को माइनस आयोटा पुट करती हूँ then this factor is zero and यहाँ से आ जाएगा वन इक्वल टू आयोटा रख, हमने यहाँ पे माइनस आयोटा रखा है तो माइनस और माइनस इज जो माइनस टू आयोटा हो जाएगा, minus two iota into a and a की वैल्यू आ जाएगी minus one by two iota. वापस हम पुट कर लेते हैं ए एंड बी में, देन हमने इसका जो पार्शियल फ्रैक्शन से इसको सेपरेट कर लिया है। वाई वन की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से टू टाइम ए की वैल्यू रखिए, a is minus one upon two iota और एक्स प्लस आयोटा मल्टीप्लाई में दिस फैक्टर प्लस बी की वैल्यू रखते हैं one by two iota x minus iota. ठीक है, ये फैक्टर माइनस ये प्लस और टू कॉमन निकाल के कैंसिल कर देंगे तो ये वैल्यू आपके पास आ जाएगी यहाँ से वाई वन की वैल्यू वन अपॉन आयोटा भी कॉमन आ जाएगा। ठीक है, one by two iota common ले लेते हैं और यहाँ से क्या मिलेगा हमें, इसको हम पहले लिख देते हैं, वन बाय आयोटा कॉमन ले लिया हमने, minus one upon x plus iota. ठीक है, ये वैल्यू आ जाती है वाई वन की।
अब आप, अ, जो है वो एन टाइम इसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, क्योंकि वाई वन को हमने निकाल लिया है। अ, ये जो nth derivative होता है, अगर y दे रखा होता है one upon a x plus b और इसका हम करते हैं nth derivative, ठीक है, तो वही फॉर्मूला हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। हमें चाहिए nth derivative, है ना, बट यहाँ पे हम वाई वन निकाल चुके हैं। वाई वन के बाद मैं कितना डेरिवेटिव करूँ कि मेरे पास nth आ जाए, टू एक्स प्लस बी है तो वाई एन यानी कि इसका nth derivative क्या होता है, minus one raise to power n into n factorial a raise to power n upon a x plus b raise to power n plus one, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हमें चाहिए वाई वन, nth derivative और वाई वन का हम डेरिवेटिव करेंगे तो यहाँ पे मैं करूँगी डिफ्रेंशिएट वाई वन, यानी इसी का डेरिवेटिव करेंगे कितने time, differentiate with respect to x n minus one times. क्यों? क्योंकि वाई वन का डेरिवेटिव अगर एन माइनस वन टाइम करते हैं, फिक्सेस ऐड होते हैं, एन माइनस वन, वन से कैंसिल होके वाई एन आ जाएगा, यानी कि वाई का nth derivative. तो वाई वन का डेरिवेटिव करेंगे तो एन माइनस वन टाइम, ताकि, ताकि हमें nth derivative मिल जाए। ओके, चलिए देखिए वाई यहाँ पे आ जाएगा वाई वन का n minus one time derivative, और इधर यहाँ पे करेंगे तो वन बाई आयोटा यहाँ पे बाहर कांस्टेंट है। अब आप इसको इससे कंपेयर कीजिए, x minus iota a x plus b, ये हम nth कर रहे हैं, यहाँ पे आप एन माइनस वन एथ कर रहे हो तो जहाँ पे भी एन है उसको एन माइनस वन में कन्वर्ट कर दीजिए, यानी minus one raise to power n minus one, n minus one factorial, और ए क्या होता है एक्स का मल्टीपल, यहाँ पे वन है, वन की power n minus one, one ही होता है, divide by x minus iota raise to power n, क्योंकि एन प्लस वन को एन माइनस वन में, एन को अगर एन माइनस वन में कन्वर्ट करेंगे तो वन से वन कैंसिल होके एन बच जाएगा हमारे पास यहाँ से, and this is minus minus one raise to power n minus one, n minus one factorial divide by x plus iota, ठीक है, ये आ जाता है nth। अब इसको सॉल्व करेंगे, देखिए इसको अगर मैं सॉल्व करती हूँ तो y one plus n minus one, one से वन कैंसिल, क्या आ जाएगा वाई एन आ जाएगा, क्योंकि फिक्सेस ऐड होते हैं। Y n equal to one by iota, क्या कॉमन आ रहा है minus one raise to power n minus one into n minus one factorial, ये फैक्टर कॉमन आ रहा है। Then यहाँ पे आ जाएगा आपके पास x minus iota raise to power n, and यहाँ पे भी एन आएगा, minus one upon x plus iota raise to power n, ठीक है, ये बच जाएगा आपके पास nth derivative.
Y n को हम लिखेंगे y n equal to one by iota, जो कॉमन पोर्शन है वो भी लिख लेते हैं, minus one raise to power n minus one, और क्या कॉमन था, n minus one factorial. And यहाँ पे जो पावर है इसको आप नेगेटिव कर लीजिए, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं एक्स माइनस आयोटा का पावर माइनस एन। ठीक है, डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर में कन्वर्ट करते हैं तो पावर नेगेटिव हो जाती है, minus of x plus iota raise to power minus n. Okay, अब आगे हम इसको सॉल्व करेंगे। जो पोलर फॉर्म हम बनाते हैं, पोलर फॉर्म कैसे बनाते हो, एक्स को r cos theta and iota के मल्टीपल को लेके चलेंगे आर साइन थीटा। एक्स का यहाँ पे देखिए, इसको हम लेके चलेंगे x equal to r cos theta and iota का multiple is a one r sine theta. अब इसको डिवाइड कीजिए दोनों को, x by one is r से r cancel, cos by sine क्या होता है, एक्स बाय वन क्या है ना, दोनों साइड हम डिवाइड करेंगे, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, देन एक्स की वैल्यू आ जाएगी कॉट थीटा। ओके, पुट कर दीजिए वाई एन में, y n equal to minus one raise to power n minus one, n minus one factorial divide by iota. यहाँ पे रखते हैं हम आर एक्स के प्लेस पे r cos theta minus iota as it is, one को लिखा है क्योंकि आयोटा को आप लिख सकते हो वन इंटू आयोटा, तो वन को हम लिख सकते हैं, यानी इसको हम लिख सकते हैं आर साइन थीटा। ओके, और इसकी पावर कितनी है, एन पावर चल रही है। ऐसे यहाँ पे पुट करेंगे minus r cos theta plus iota r sine theta raise to power n. Common क्या आ रहा है, r raise to power n, यहाँ से एंड यहाँ से r raise to power n common निकाल लीजिए, minus one raise to power n minus one, n minus one iota r raise to power n divide by iota, और यहाँ पे आ जाएगा cos theta plus sorry minus iota sine theta raise to power n. Okay, minus r तो हमने कॉमन ले लिया, cos theta plus iota sine theta raise to power n. By De Moivre theorem हम पावर को जो वो एंगल से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। Then minus one raise to power n minus one, n minus one factorial r raise to power n divide by iota into cos n theta minus iota sine n theta. समझ गए, डिमोवियर थ्योरम होती है कि कॉस थीटा प्लस या minus iota sine theta raise to power n होता है तो वो एंगल से मल्टीप्लाई हो जाता है। माइनस यहाँ पे करेंगे कॉस एन थीटा और माइनस आप अंदर लेके जाएंगे इसको iota sine n theta, cos से कॉस कैंसिल हो जाएगा। This is the two time minus two iota sine n theta.
इसको सॉल्व करेंगे, ऐड हो जाएगा और डिवाइड बाय आयोटा, और ये हमारा मल्टीपल इस इधर चल रहा है मल्टीप्लाई में, जो कॉमन पोर्शन निकाला था हमने, ठीक है, आयोटा से आयोटा कैंसिल हो जाएगा और ये आपका वाई एन आ जाएगा। आर की वैल्यू चाहो तो यहाँ से निकाल सकते हो, आर स्क्वायरिंग एंड एडिंग कर देंगे हम, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, x square plus one square यानी वन, और इधर से आर स्क्वायर कॉमन आ जाएगा और cos square plus sine square one हो जाता है, तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, under root of x square plus one. आप यहाँ पे पुट भी कर सकते हैं आर की value x square plus one under root है और एन पावर इसके पास थी तो एन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। आप यहाँ से बताएंगे कि जो थीटा का यूज़ हुआ है, वेयर थीटा, थीटा की वैल्यू क्या आई है हमारे पास, यहाँ से निकाल लो, theta equal to cot inverse x, यानी जहाँ पे थीटा की वैल्यू कॉट इनवर्स एक्स होगी, then this is the nth derivative, ठीक है। तो जितने भी आपके पास question number fourth, fifth and sixth as it is आपको करने हैं इसी मेथड से, तो आप इनको ट्राई कीजिए और इनके जो सोल्यूशन है उसका लिंक मैं पीडीएफ में डाल दूँगी, वो आप ज़रूर चेक कर लेना और सबसे पहले आप उसको नोट कर लीजिए क्योंकि वो एक्सपायर हो जाता है।